नमस्कार, मैं हूँ पारुल गंगवार और आप देख रहे हैं UP Ki Awaaz. आइए रुक करते हैं खबरों की ओर।
देश अपना उनहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है। इस मौके पर पुलिस लाइन मैदान पर घने कोहरे के बीच अपनी शक्ति, सांस्कृतिक धरोहर और विविधताओं का प्रदर्शन कर रहा है। जिलाधिकारी मोनिका रानी ने सुबह 9 बजे जिला मुख्यालय पर झंडा फहराया। उसके बाद पुलिस लाइन में भी झंडा रोहण किया गया। गणतंत्र दिवस की परेड देख दर्शक बोले, जय हिंद। गणतंत्र दिवस के कार्यक्रम को देखते हुए नगर सहित आसपास के क्षेत्र में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। जिलाधिकारी मोनिका रानी, पुलिस अधीक्षक मृगेंद्र सिंह ने पुलिस लाइन मैदान में पहुंचकर झंडारोहण किया। उसके बाद जिलाधिकारी ने गाड़ी से परेड का निरीक्षण किया। फिर परेड में शामिल सिपाहियों ने हर्ष फायरिंग की। फिर सभी टोलियों ने एसपी को सलामी दी, जिसके बाद ग्राउंड में परेड निकाली गई। परेड में सबसे पहले फायरिंग के साथ तिरंगे को सलामी दी गई। इसके बाद चीता मोबाइल की कई टुकड़ी परेड में निकली। पुलिस रेडियो शाखा, स्वाट टीम, ब्रज वाहन, फायर पुलिस, 108 एंबुलेंस आदि कई झांकी दिखाई गई। जिलाधिकारी ने सफेद कबूतर उड़ाकर गुब्बारे भी छोड़े। कार्यक्रम में स्कूली बच्चों ने भी जमकर डांस किया। रंगारंग कार्यक्रम में जिले के आठ स्कूलों के छात्र छात्रों ने प्रतिभाग किया। अच्छा प्रदर्शन करने वालों को सम्मानित भी किया गया। सीओ सिटी सदर चंद्र शर्मा ने परेड की कमांड की। गणतंत्र दिवस की परेड में जनपद की शक्ति व संस्कृति साफ नजर आई। अपने फर्ज को ठीक से अंजाम देने वाले पुलिसकर्मियों को सम्मानित भी किया गया। जिलाधिकारी ने कहा कि देश व प्रदेश व जिला लगातार शिक्षा, स्वास्थ्य, विद्युत, कानून व्यवस्था में सुधार ला रहा है। शासन लगातार कल्याणकारी योजना चला रहा है। उन्हीं योजनाओं के चलते जिला प्रशासन ग्रामीण क्षेत्रों से युवा पीढ़ियों के हुनर को खोजने में लगी हुई है, जिससे जिले का नाम रोशन हो सके। इसलिए हम जिस पद पर भी रहे उस पद पर अच्छे से कार्य करें।
आज गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में आज पुलिस लाइन में कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिनमें विभिन्न स्कूलों के बच्चों ने अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया। इसके साथ साथ जो हमारे सभी ब्लॉक हैं उसमें ग्राम प्रधान और सचिव भी राष्ट्र को कुछ समर्पित करना चाहते थे और उन्हीं के प्रयासों से सभी 603 ग्राम पंचायतों में हर एक ग्राम पंचायत में 200 मीटर कच्ची गलियों को पक्का किया गया है। कुल मिलाकर 45 किलोमीटर जो सड़कें हैं वो कच्ची जो गलियाँ हैं उन्हें पक्का किया गया है। इसके साथ साथ हमारे किसानों का जो एक दल है वो हिमाचल प्रदेश गया है और इसके मथुरा गया है और सहारनपुर गया है, ताकि वहाँ पे मशरूम के, आलू के विषय में वो नई जानकारियाँ प्राप्त कर सकें और इस देश में, इस जनपद में अपना योगदान कर सकें।